कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। यू रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। जय हिंद जय भारत। आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। आज का महा एपिसोड होगा जो करंट G.K और स्टैटिक G.K के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। SSC GD, DelhiPolice, RPF, army, SSC chsl सभी के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आज का। एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए बिना किसी देरी के। क्लास का आगाज करते हैं। जी हां, आज की क्लास का पहला क्वेश्चन कि 13 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? शहीद दिवस कश्मीर में, एसबीआई स्थापना दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस या मलाला दिवस? तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। चार ऑप्शन आपके सामने। जी बिल्कुल, 13 जुलाई को शहीद दिवस कश्मीर में जो शहीद हुए थे वहां पे कश्मीर में शहीद दिवस मनाया जाता है। बात करते हैं एसबीआई के स्थापना दिवस की, तो एसबीआई की स्थापना दिवस कब मनाई जाती है? गुरुजी एसबीआई की स्थापना दिवस 1 जुलाई को मनाई जाती है। 1 जुलाई को एसबीआई स्थापना दिवस मनाया जाता है। गुरुजी एसबीआई स्थापना दिवस कब हुई थी? 1955 में हुई थी। एसबीआई स्थापना कब हुई थी एसबीआई की? गुरुजी 1955 में एसबीआई की स्थापना हुई थी। बात करते हैं विश्व जनसंख्या दिवस की, तो विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। बात करते हैं मलाला दिवस। मलाला दिवस कब मनाया जाता है? मलाला यूसुफजई, जी हां 12 जुलाई को, 12 जुलाई को मलाला यूसुफजई के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है मलाला दिवस। मलाला यूसुफजई के जन्म दिवस पे मनाया जाता है मलाला यूसुफ, जो मलाला दिवस 12 जुलाई को, जिन्होंने महिला शिक्षा के विभाग में बड़ा महत्वपूर्ण उनका योगदान रहा था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि 12वीं पास करने वाले मेधावी छात्रों को स्कूटर किस राज्य की राज्य सरकार देगी? केरल, उत्तर प्रदेश, असम या राजस्थान? तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जी बिल्कुल आपका राइट आंसर है असम सरकार। जो असम की सरकार है, इस सरकार के द्वारा जो मेधावी छात्र है उन मेधावी छात्रों को स्कूटर देने की योजना वो असम सरकार ने लागू की है। बात करते हैं गुरुजी राजस्थान की, तो राजस्थान में जो मेधावी छात्राएं हैं उन मेधावी छात्राओं को स्कूटी देने की योजनाएं चालू है और कॉलेज में भी ये स्कूटी योजना चालू है अभी हाल ही में।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में विदेशी कैदियों को वीडियो कॉल करने की अनुमति दी है? पंजाब, मिजोरम, महाराष्ट्र या आंध्र प्रदेश? तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। चार ऑप्शन सामने कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में विदेशी कैदियों को वीडियो कॉल करने की अनुमति दी है? पंजाब, मिजोरम, महाराष्ट्र या आंध्र प्रदेश? बिल्कुल आपका राइट आंसर है महाराष्ट्र सरकार ने जो कैदी हैं उन कैदियों को, जो जेल में कैदी है उन कैदियों को वीडियो कॉल करने की अनुमति प्रदान की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप ने हाल ही में कौन सा देश शामिल हुआ है? जापान, इंग्लैंड, भारत या भूटान? तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। चार ऑप्शन आपके सामने। ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप में हाल ही में कौन सा देश शामिल हुआ है? चार ऑप्शन आपके सामने, जापान, इंग्लैंड, भारत या भूटान। बिल्कुल आपका राइट आंसर है भारत हाल ही में ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप में शामिल होने वाला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत का सबसे बड़ा एमएफआई बाजार कौन सा राज्य बना है? बिहार, तमिलनाडु, केरल या मिजोरम? चार ऑप्शन आपके सामने। साहब जी एक बार बिना किसी देरी के देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है लाडले? देखते हैं, बिल्कुल साहब दीजिए एक बार बिना किसी देरी के राइट आंसर। जी बिल्कुल लाडले तेरा राइट आंसर है बिहार, इसका राइट आंसर होगा। इससे पहले तमिलनाडु, इससे पहले भारत का सबसे बड़ा एमएफआई बाजार था इससे पहले, ठीक है, और अभी हाल ही में बिहार इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक क्या होता है या क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है कि दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है, घटता है या कोई परिवर्तन नहीं रहता है या अ व ब दोनों। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जी बिल्कुल लाडले तेरा राइट आंसर है दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक है वो भी बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि सबसे बड़ी आंख किस स्तनधारी प्राणी की होती है? जिराफ, हाथी, हिरण या कुत्ता? चार ऑप्शन आपके सामने कि सबसे बड़ी जो आंख होती है वो किसकी होती है लाडले, किस स्तनधारी प्राणी की होती है? जी बिल्कुल आपका राइट आंसर है हिरण की जो सबसे बड़ी आंख होती है स्तनधारी प्राणियों में। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सामने कि हर्ष द्वारा रचित साहित्य कृति कौन सी है? रत्नावली, प्रियदर्शिका, नागानंद या सभी? तो साथ जी एक बार राइट आंसर कमेंट सेशन में।
कि हर्ष द्वारा रचित साहित्य। चार ऑप्शन आपके सामने, बिना किसी देरी के साथ दीजिए। रत्नावली, प्रियदर्शिका, नागानंद या सभी। जी बिल्कुल आपका राइट आंसर है। हर्ष द्वारा रचित कौन कौन सी है गुरुजी? रत्नावली भी हर्ष द्वारा रचित है, प्रियदर्शिका और नागानंद, ये सारी के सारी तीनों की तीनों साहित्य कृति हर्ष के द्वारा रचित है। तो राइट ऑप्शन होगा आपका द ऑप्शन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि ग्रांड ट्रंक रोड किसके द्वारा बनाई गई थी या ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनाई थी? शेरशाह सूरी, अकबर, बीरबल या औरंगजेब। तो साहब जी एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। जी बिल्कुल आपका राइट आंसर है। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण गुरुजी शेरशाह सूरी के द्वारा किया गया था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि पीएम फसल बीमा या प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत कब हुई थी? 16 जुलाई 2016, 17 जुलाई 2016 या 15 जुलाई 2016 या 19 फरवरी 2016। तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। चार ऑप्शन आपके सामने। जी बिल्कुल आपका राइट आंसर है 15 जुलाई 2016 को, 15 जुलाई 2016 को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत हुई थी। किसानों को फसल पे योजना पे जो बीमा योजना है वो बीमा योजना 15 जुलाई 2016 को शुरुआत हुई थी। बात करते हैं इसके अलावा 19 फरवरी 2015 को मृदा स्वास्थ्य कार्ड, कौन सा गुरुजी? मृदा स्वास्थ्य कार्ड, मृदा स्वास्थ्य कार्ड की शुरुआत कब हुई थी लाडले? 19 फरवरी 2015 को हुई थी, जो आपके BSF ट्रेडमैन में क्वेश्चन पूछा गया था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि मनुष्य में लार ग्रंथियां कितने प्रकार की होती है लाडले? चार ऑप्शंस आपके सामने, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। मनुष्य में लार ग्रंथियां कितने प्रकार की होती है? पांच, तीन, चार या एक। तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। बिल्कुल साफ दीजिए एक बार राइट आंसर कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के। जी बिल्कुल, लार जो मनुष्य में लार ग्रंथियां गुरुजी कितने प्रकार की पाई जाती है गुरुजी? तीन प्रकार की मनुष्य में लार ग्रंथियां होती है। ठीक है जी गुरुजी, होती कौन कौन सी है? एक तो होती है गुरुजी पेरोटिड। कौन सी होती है लार ग्रंथियों में? एक तो होती है पेरोटिड जो सबसे बड़ी होती है, सबसे बड़ी।
सबसे बड़ी भी होती है। कौन सी होती है? पेरोटिड लार ग्रंथि। इसके बाद में दो दूसरी होती है, जो दूसरी कौन सी होती है गुरुजी? सबलिंगुअल। कौन सी होती है? सबलिंगुअल। सबलिंगुअल दूसरी प्रकार की लार ग्रंथि होती है। और जो तीसरी प्रकार की होती है लार ग्रंथि वो होती है सबमेंडिबुलर। सबमेंडिबुलर। बात करते हैं लार ग्रंथि की, तो लाडले जो पेरोटिड होती है वही सर्प में जो विष के वाली होती है। सर्प में जो विष होता है, सर्प जब डंक मारता है, जब रक्त आपका जहर छोड़ता है मनुष्य में या डंक मारता है, तब वो कौन सा होता है गुरुजी? वो पेरोटिड ही होती है। कौन सी होती है गुरुजी? वो पेरोटिड होती है जो सांप में जहर होता है। या ऐसा भी लिख सकते हो गुरुजी, सांप में जहर पेरोटिड में होता है। पेरोटिड लार होती है वही सांप में या सर्प में जहर वाली होती है। इसके अलावा बात करते हैं गुरुजी, जो लार होता है वो लार कितने प्रकार का होता है? गुरुजी लार चार प्रकार का होता है। मनुष्य में कितना प्रकार का है गुरुजी? मनुष्य में जो लार होता है वह चार प्रकार का। लार कितना होता है गुरुजी? चार होता है लार। लार में प्रकार में पूछा जाए तो, और जो तीन जोड़ी होती है, तीन जोड़ी कौन कौन सी होगी गुरुजी? एक, दो और तीन। और प्रकार कितने हो गई? चार। ठीक है, होती है तीन है। इसका राइट ऑप्शन मनुष्य में लार ग्रंथि कितने प्रकार की होती है, प्रकार की कितनी होती है गुरुजी? जिसमें चार प्रकार की होती है और जिसमें जो लार ग्रंथि तीन जोड़ी होती है, तीन जोड़ी लार ग्रंथि होती है, एक जोड़ी, दूसरी और तीसरी। पेरोटिड, सबलिंगुअल और सबमेंडिबुलर तीन जोड़ी होती है। प्रकार कितना होता है गुरुजी? चार प्रकार होता है। राइट ऑप्शन आपका होगा चार। अगर चार पूछ लिया जाए कि लार चार कौन कौन सी होती है गुरुजी, एक तो होती है लाइसोजाइम। कौन सी होती है? एक तो होती है गुरुजी लाइसोजाइम, जिसका क्या कार्य होता है? जो कीटाणुओं को या जीवाणुओं को नष्ट करने का कार्य होता है। जीवाणुओं को नष्ट करने का कार्य किसका होता है गुरुजी? लाइसोजाइम का होता है। बात करते हैं इसके अलावा टाइलिन की। किसकी गुरुजी? टाइलिन की। तो टाइलिन जो दूसरे प्रकार की होती है और तीसरी होती है गुरुजी डाइस्टेज। तीसरी होती है जी डाइस्टेज होती है जी गुरुजी। इन दोनों का एक ही कार्य होता है, जो स्टार्च का पाचन करना। क्या होता है गुरुजी? इन दोनों का जो स्टार्च होता है, इस स्टार्च का पाचन करना, या स्टार्च को और भी क्या बोलते हैं गुरुजी? मंड। मंड का पाचन करना है, इस दोनों का कार्य होता है। और लास्ट में बचती है गुरुजी म्यूकस। कौन सी बचती है? म्यूकस बचती है, जो चिपचिपा करने का कार्य करती है, जो भोजन को चिपचिपा करती है, जो आगे की ओर धकेलने में सहायता प्रदान करती है। पहले लाइसोजाइम, दूसरो टाइलिन, तीसरी डाइस्टेज और चौथी म्यूकस। चार प्रकार की होती है। लाइसोजाइम जीवाणु को नष्ट करती है, टाइलिन व डाइस्टेज स्टार्च या मंड का पाचन करती है, और म्यूकस जो चिपचिपा पदार्थ छोड़ती है।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि आहार नाल की लंबाई कितनी होती है? कि आहार नाल है उसकी लंबाई कितनी होती है? चार मीटर, नौ मीटर, चार मीटर, ग्यारह मीटर या आठ मीटर। तो साहब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है लाडले जी। बिल्कुल आहार नाल की जो लंबाई होती है गुरुजी नौ मीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि मनुष्य के शरीर में कौन से भाग में भोजन चार घंटे तक रुकता है? चार ऑप्शन आपके सामने, कार्डियक भाग, फंडिक भाग या पाइलोरिक भाग या ग्रसिका। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है? कार्डियक भाग, फंडिक भाग, पाइलोरिक भाग या ग्रसिका। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर। गुरुजी मनुष्य के शरीर में जो कार्डियक भाग होता है या फंडिक होता है या पाइलोरिक भाग होता है, गुरुजी आपका राइट आंसर है आपका जो फंडिक भाग होता है मनुष्य में, और वो फंडिक भाग होता कहाँ है गुरुजी? वो होता है आपके आमाशय में। कहाँ होता है गुरुजी? आमाशय में होता है जी गुरुजी। जो पहला भाग होता है वो तो कार्डियक होता है, मध्य में स्थित होता है वो भाग फंडिक भाग होता है, और जो तीसरा भाग होता है वो पाइलोरिक भाग होता है। पहले भाग में क्या क्या होता है गुरुजी? जो पहला भाग होता है उसमें HCl होता है। क्या होता है? HCl होता है, जो जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायता करता है, जीवाणुओं को नष्ट करता है, भोजन में कीटाणुओं को नष्ट करता है जी गुरुजी। इसका पीएच मान को कितना होता है? जो HCl होता है उसका जो पीएच मान होता है वो गुरुजी दो होता है। कितना होता है गुरुजी? दो होता है। बात करते हैं इसके अलावा जो दूसरा भाग होता है फंडिक भाग, जिसमें रुजी नामी संरचना पाई जाती है, जिसमें रुजी के समान संरचनाएं पाई जाती है या आभार रूपी संरचना होती है, जिसमें भोजन गुरुजी चार घंटे तक रुकता है। और HCl का जो एक कार्य इंपॉर्टेंट होता है वो पाचन का सबसे इंपॉर्टेंट होता है। और यहां से फंडिक भाग से फिर पाइलोरिक भाग में आता है, और पाइलोरिक भाग से यहाँ पे ऊपर स्थित जो त्रिभुज के आकार की यकृत ग्रंथि होती है, जिससे पित्तरस निकलता है, और इसके नीचे जो पित्ताशय ग्रंथि होती है, कौन सी होती है? पित्ताशय होती है, जहां से पित्तरस संग्रहित रहता है। फिर यहां से इसमें पित्तरस स्रावित होके वापस बड़ी आंत में यह चला जाता है भोजन। इसके ऊपर यहां पे क्रमांकुंचन गति के द्वारा धीरे धीरे भोजन नीचे आता है, जो ग्रसिका से ऊपर स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि तेलीय बीजों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin A, vitamin E, vitamin B या विटामिन सी। तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के।
तेले बीजों में vitamin A, vitamin B, vitamin C या डी या ई, कौन सा होता है? एक बार साथ दीजिए कमेंट सेशन में। जी बिल्कुल लाल, तेरा राइट आंसर है तेली बीजों में गुरुजी विटामिन ई होता है। कौन सा होता है? विटामिन ई होता है। दूसरी बात, विटामिन ई से क्या क्या होता है गुरुजी, इसका फायदा क्या होता है गुरुजी? जो सुंदरता होती है, सुंदरता किसके कारण बढ़ती है गुरुजी? विटामिन ई से। सुंदरता विटामिन ई से बढ़ती है। ई की कमी से गुरुजी एक तो सुंदरता कम होती है, इसके साथ ही जो बांझपन होता है, बांझपन होती है वो महिलाएं किस विटामिन की कमी के कारण होती है गुरुजी? विटामिन ई के कारण होती है। तेले जितने भी बीज है उनमें कौन सा विटामिन होता है गुरुजी? विटामिन ई होता है। बात करते हैं विटामिन ए में, तो गुरुजी गाजर में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और विटामिन ए की कमी से गुरुजी रतौंधी रोग होता है। ठीक है जी गुरुजी। बात करते हैं गुरुजी विटामिन बी की, जो सभी सब्जियों में प्रचुर मात्रा में मिलता है, सब्जियों में पाया जाता है। प्लस विटामिन बी की कमी से गुरुजी बेरी बेरी रोग होता है। कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है। बात करते हैं विटामिन सी की, तो गुरुजी विटामिन सी जितने भी खट्टे फल होते हैं, जितने भी खट्टे फल हैं प्लस जितने भी पीले फल हैं, जितने भी पीले फल हैं उन सभी फलों में विटामिन सी पाया जाएगा। जैसे कि आंवला, नींबू, इन सब में सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। बात करते हैं विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है गुरुजी? स्कर्वी रोग होता है। कौन सा होता है गुरुजी? स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है। बात करते हैं विटामिन डी की, बच्चा कौन सा है गुरुजी? विटामिन डी बचा है, तो विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग कौन सा होता है गुरुजी? रिकेट्स होता है। और विटामिन डी प्राप्त किससे होता है गुरुजी? विटामिन डी आपके धूप से प्राप्त होता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निकट दृष्टि दोष में कौन सा लेंस काम में लिया जाता है? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, दोनों या समतल। तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जी बिल्कुल साथ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में राइट आंसर बिना किसी देरी के। जी बिल्कुल, निकट दृष्टि दोष जिसे मायोपिया भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है गुरुजी? मायोपिया भी कहा जाता है। हमने पहले बताया था कि जो दोष नाम होता है वो दोष असल में होता नहीं है। क्या होता है? वो होता नहीं है। जैसा निकट दृष्टि दोष मतलब निकट की वस्तुएं साफ दिखाई देती है, निकट की साफ, जो नाम होता है वो साफ दिखाई देती है, जिसमें दो दोष नाम दिया होता है वो साफ दिखाई देता है और जो नाम नहीं होता है वो दिखाई नहीं देता है। निकट दृष्टि दोष मतलब निकट की वस्तुएं साफ दिखाई देती है और दूर की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई देती है, दूर की साफ नहीं दिखाई देती है।
दूर की साफ नहीं दिखाई। तो जायज सी बात है तो निकट की साफ दिख रही है, दूर की हमें देखनी है। तो दूर की देखने के लिए कौन सा लेंस काम में लिया जाता है गुरुजी? दूर की चीजों को देखने के लिए अवतल लेंस काम में लिया जाता है, और निकट की वस्तुओं को देखने के लिए गुरुजी उत्तल लेंस काम में लिया जाता है। तो दूरदृष्टि दोष में कौन सा लेंस काम में लिया जाएगा गुरुजी? दूरदृष्टि रोग दोष में कौन सा रोग गुरुजी? उत्तल लेंस काम में लिया जाता है, जिसे हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है। हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है, जिसे दूरदृष्टि दोष को कहा जाता है। इसके अलावा जो जरा दृष्टि दोष है उसमें द्विपोक्षी, जरा दृष्टि दोष में क्या होता है गुरुजी? द्विपोक्षी लेंस काम में लिया जाता है। जरा दृष्टि दोष में द्विपक्षी, जो द्विपोक्षी जिसमें उत्तल और अवतल दोनों लेंस काम में लिए जाते हैं। बात करते हैं गुरुजी अबिंदुकता दोष में, कौन से में गुरुजी? अबिंदुकता। जब अबिंदुकता दोष होता है, अबिंदुकता दोष में कौन सा लेंस काम में लिया जाता है गुरुजी? उसमें बेलनाकार लेंस काम में लिया जाता है। कौन सा काम में लिया जाता है गुरुजी? बेलनाकार लेंस काम में लिया जाता है। जी गुरुजी, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साथ में लिखते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा आपकी आज की जो मैराथन क्लास रहेगी इसमें, तो साथ में स्क्रीनशॉट ले लीजिए। निकटदृष्टि दोष को गुरुजी मायोपिया भी कहा जाता है, और निकटदृष्टि दोष गुरुजी निकट की वस्तुएं साफ दिखाई देती है और दूर की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई देती है। तो जाहिर सी बात है, दूर की वस्तुओं को साफ देखने के लिए अवतल लेंस का काम में लिया जाता है, और जो उत्तल दर्पण होता है वो किसमें काम में लिया जाता है गुरुजी? दूरदृष्टि दोष में, मतलब जिसमें दूर की वस्तुएं साफ दिखाई देती है, निकट की वस्तुएं साफ नहीं दिखाई देती है। तो निकट की वस्तुओं को साफ देखने के लिए गुरुजी उत्तल लेंस काम में लिया जाता है, और जो आपकी दूरदृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया भी कहा जाता है। बात करते हैं जरा दृष्टि दोष की, जिसमें द्विपोक्षी लेंस काम में लिया जाता है। बात करते हैं अबिंदुकता की, तो अबिंदुकता में गुरुजी बेलनाकार लेंस काम में लिया जाता है। जी गुरुजी, बात करते हैं लेंस की क्षमता, किसकी गुरुजी? जो लेंस की क्षमता होती है, लेंस की जो क्षमता को मापने वाला यंत्र होता है, उसकी जो क्षमता, उसका मात्रक क्या होता है गुरुजी? डायोप्टर होता है। क्या होता है? उसकी क्षमता का मापने वाला यंत्र होता है डायोप्टर। जी गुरुजी, अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि साबुन के बुलबुले का चमकना किसका कारण है? प्रकीर्णन, विवर्तन, व्यतिकरण या पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो साफ दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के, साबुन के बुलबुले का चमकना किसका कारण है? गुरुजी बिल्कुल आपका राइट आंसर है, साबुन के बुलबुले का चिपकना या चमकना व्यतिकरण का प्रतीक है। इसके साथ ही व्यतिकरण की एक घटना और होती है, जो पानी के परत पर, जो पानी की परत होती है, पानी की परत पर।
केरोसिन, केरोसिन का तैरना। केरोसिन तैरता है जब पानी होता है या पानी की बा, बाल्टी या कहीं पे आप थाली में सीधा जगह पे रखोगे और ऊपर केरोसिन रखोगे तो केरोसिन उसके ऊपर चमकेगा या उसके ऊपर फैलता रहेगा। जो चमकना रहता है, जो पानी की बूंद पर अगर पानी होता है कहीं कटोरे में, उसके ऊपर आप केरोसिन डालोगे तो वो ऊपर से जो परत चमकने लग जाती है, वो भी गुरुजी व्यतिकरण की घटना है, व्यतिकरण के कारण घूमता है। बात करते हैं गुरुजी आपके पूर्ण आंतरिक परावर्तन की। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होता है गुरुजी? जब हीरे का चमकना किसका कारक है गुरुजी? हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन, हीरे का चमकना, हीरे का चमकना, हीरे पे जब प्रकाश पड़ता है तो वो चमकता है, किसके कारण गुरुजी? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकता है। बात करते हैं मृग मृत्तिका की, या रेगिस्तान में मृग मृत्तिका, मृग मृत्तिका जैसा कि आपको देखा होगा कि गर्मियों के दिन सड़क पे आप देखते हो तो दूर की जब सीधी सड़क होती है आप दूर देखते हो तो वहां पे आपको पानी सा दिखाई देता है, ठीक है। उसी प्रकार यहां पे ऐसा दिखाई देता है कि जब प्यासे जानवर है या प्यासे जो मृग हिरण है वो जंगल में रहते हैं तो उनको दूर की तरफ देखने पे वहां पे वहां पानी सा दिखाई देता है, जो किसका कारण होता है गुरुजी? वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। उसी कारण रेगिस्तान की जो मृग मृत्तिका है वो भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। बात करते हैं विवर्तन की, किसकी? विवर्तन की। तो गुरुजी जो ध्वनि का कमरे से दूर कमरे में पहुंचना, क्या गुरुजी? कि ध्वनि का एक कमरे से दूसरे कमरे तक पहुंचना किसका कारण है गुरुजी? विवर्तन का प्रतीक है। कि गुरुजी ध्वनि का एक कमरे से दूसरे कमरे तक पहुंचना किसके कारण पहुंचता है गुरुजी? ध्वनि विवर्तन के कारण वो पहुंचती है। बात करते हैं प्रकीर्णन की, तो गुरुजी प्रकीर्णन के कारण होता है जो आकाश का नीला रंग दिखाई देना, प्रकाश के कि आकाश का नीला दिखाई देना, आकाश का नीला दिखाई देना किसका प्रतीक है गुरुजी? प्रकीर्णन का, प्रकीर्णन का कारण है। इसके अलावा प्रकीर्णन के कारण गुरुजी समुद्र के पानी का रंग नीला दिखाई देता है। तो आप यहां पे यह भी ऐड कर सकते हो कि समुद्र का, समुद्र का पानी नीला दिखाई देना वो भी प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। इसके अलावा जो समुद्र के पानी के अलावा सूर्योदय सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना वो भी आप ऐड कर सकते हो।
सूर्योदय व सूर्यास्त, सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल दिखाई देना किसके कारण होता है? वो भी गुरुजी प्रकीर्णन के कारण होता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए और साथ में लिखते जाइए कि प्रकीर्णन के कारण गुरुजी समुद्र का पानी जो नीला दिखाई देता है, आकाश का नीला दिखाई देना, सूर्यास्त व सूर्योदय के समय सूर्य का लाल दिखाई देना, यह सारी घटना प्रकीर्णन के कारण होती है। इसके अलावा गुरुजी विवर्तन, जो ध्वनि का एक कमरे से दूसरे कमरे तक पहुंचना विवर्तन के कारण होता है। बात करते हैं व्यतिकरण की, तो पानी की जो परत पर केरोसिन का जो तैरना या चमकना, केरोसिन का जो चमकना होता है, चमकना किसके कारण होता है? व्यतिकरण के कारण होता है। और पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो हीरे का चमकना या मृग मृचिका किसके कारण होती है गुरुजी? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। और साबुन के बुलबुले का चमकना गुरुजी वो होता है व्यतिकरण के कारण। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं कि आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है, कि आंख का जो कौन सा भाग है वो दान किया जाता है? कॉर्निया भाग, आइरिस भाग, रेटिना या इनमें से कोई नहीं। तो साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में बिना किसी देरी के। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। देखते हैं, बिल्कुल साथ दीजिए एक बार राइट आंसर बिना किसी देरी के। देखो मेहनत करते रहो, मेहनत करोगे तो सफलता आपको अवश्य प्रदान होगी। अगर आप DelhiPolice की तैयारी कर रहे हो, साथ में आपने SSC chsl का फॉर्म भर रखा है तो वो भी एग्जाम दीजिए साथ में। एक पे फोकस ना रखिए, मेन इंपॉर्टेंट एक पे फोकस रखिए, उसके साथ जो दूसरी भर्तियां आती है उनका भी एक एग्जाम दीजिए। अब अगर आप उच्च लेवल की तैयारी करोगे तो नीचे वाले लेवल के पेपर आप आराम से पास कर सकते हो। तो आंख का गुरुजी जो कॉर्निया भाग होता है वही दान के लिए अवेलेबल होता है, जो दान के लिए अवेलेबल सूटेबल होता है। तो दान कौन सा भाग किया जाता है गुरुजी? कॉर्निया भाग जो आंख का होता है वही आंख का दान किया जाता है। उसके अलावा रेटिना पे गुरुजी जो प्रतिबिंब का स्थान, कौन सा गुरुजी? प्रतिबिंब। प्रतिबिंब कहां बनता है गुरुजी? प्रतिबिंब का स्थान कौन सा होता है? रेटिना होता है। रेटिना पे आपका जो प्रतिबिंब बनता है, जब किसी चीज को अपन देखते हैं, जैसा कि हमने देखा कि वहां पे अगर कोई गाय खड़ी है तो उसको हम देखेंगे, गाय को देखेंगे, गाय को देखते ही वो सीधे आंख पे कहां पे बनेगा प्रतिबिंब गुरुजी? वो रेटिना पे बनेगा। और रेटिना से कहां होगा गुरुजी? तो तंत्रिका कोशिका उनके माध्यम से मस्तिष्क में पहुंचता है और मस्तिष्क फिर बताएगा कि हाँ ये गाय है। फिर वहां पे वापस सूचनाएं आएगी कि रेटिना पे प्रतिबिंब बना है, वो गाय का है। जी गुरुजी, अब बात करते हैं आपके इसके जो अधिकतम दो परास होती है वो गुरुजी अनंत तक होती है और स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी है, स्पष्ट देखने की जो न्यूनतम दूरी होती है वो दूरी कितनी होती है गुरुजी? तो वो साफ दीजिए एक बार देखते हैं, 25 सेंटीमीटर जो स्पष्ट देखने की जो न्यूनतम दूरी होती है, स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है।
जी गुरुजी, बात करते हैं इसके अलावा अगले क्वेश्चन की। प्रतिबिंब वास्तविक व उल्टा बनता है, यहाँ पे जो प्रतिबिंब बनेगा गुरुजी कैसा बनेगा, वो बनता कैसा है गुरुजी? एक तो वास्तविक बनता है कि वो गाय ही है, पर वास्तविक बनता है उसके साथ ही उल्टा बनता है। ये हमेशा याद रखना, आंख में जो भी आप देख रहे हो कोई चीज तो वो उल्टी बन रही है, वो उल्टी दिख रही है उसमें, फिर जहां वहां मस्तिष्क में जाएगा, मस्तिष्क में जाने के बाद वापस आएगी आपकी सूचनाएं और सीधा फिर चित्र बनेगा कि वो गाय का है, जैसा जो चीज आप देखते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि Reasoning का क्वेश्चन है कि 10, 11, 9, 12 और 8, तो आगे कौन सी संख्या होगी यह आपको पूछा है। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के, देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। 10, 11, 9, 12, 8। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में बिना किसी देरी के, 10, 11, 9, 12, 8। छाप दीजिए, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर। जी बिल्कुल लगाते हैं एक बार ट्रिक, कौन सी ट्रिक लागू होती है गुरुजी? 10 से 11 पे गया गुरुजी, प्लस का 1 हुआ, कितना हुआ गुरुजी? प्लस का 1। और 11 से गुरुजी 9 पे गया तो 11 से 9 से 10 11 गुरुजी माइनस का 2 हुआ, ठीक है गुरुजी। 9 से 12 गया प्लस का 3 हुआ, 12 से गुरुजी 8 आया तो माइनस के 4 हुए, तो जायज सी बात है यहाँ पे प्लस के 5 होंगे, क्योंकि संख्या चल रही है plus minus plus minus plus, और एक बार प्लस माइनस चल रही है और 1 2 3 4 5 क्रम संख्या चल रही है, तो 8 में आपको 5 ऐड करने हैं, तो 8 में 5 ऐड करने पे गुरुजी 13 आता है, तो आपका राइट आंसर होगा गुरुजी 13 आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि 50, 43, 36, 29, इसका राइट आंसर आगे क्या होगा कि रिक्त स्थान पे कौन सा आएगा कि 50, 43, 36 या 29। इसके आगे जो खाली स्थान है उसमें क्या आएगी, 45 आएगी, 47 आएगी, 22 आएगी या 24 आएगी। तो साहब दीजिए एक बार राइट आंसर कमेंट सेशन में, चार ऑप्शन आपके सामने, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जी बिल्कुल लगाते हैं ट्रिक गुरुजी, 50 में से 43 गए गुरुजी, 7 का डिफरेंस आ रहा है, 43 में से 36 का डिफरेंस लगाया गुरुजी, इसमें भी माइनस का 7 बन रहा है, और 36 में से गुरुजी आपके 7 जाने पे गुरुजी उनतालीस सात जाए उनतीस बचता है, तो जो संख्या चल रही है गुरुजी माइनस सात सात की संख्या चल रही है, तो इसी प्रकार अगर 7 का क्रम चलता है तो उनतीस में से 7 घटाएंगे तो क्या आएगा गुरुजी, उनतीस में से 7 घटाने पे 22 आएगा, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा गुरुजी, सही ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन होगा 22 संख्या, क्योंकि 43 में 7 जोड़े तो पचास आता है। अरे अगर ऐसा करते हो तो गुरुजी पचास में से सात गए तैंतालीस, तैंतालीस में से सात गए छत्तीस, छत्तीस में से सात गए उनतीस, और उनतीस में से माइनस के सात गए तो बाईस बनता है। तो आपका राइट ऑप्शन होगा गुरुजी छह ऑप्शन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो गुरुजी दो आठ अठारह बत्तीस, तो आगे क्या आएगा? चौंतीस, अड़तीस, अड़तालीस या पचास? कौन सी श्रृंखला क्रम चल रही है? BSTC, army, CRPF, DelhiPolice, SSC, air force, सभी के लिए महत्वपूर्ण जो आज की क्लास है। अपनी ब्रह्मास्त्र सीरीज हर एग्जाम की दृष्टि से बड़ी महत्वपूर्ण होती है। तो बता दीजिए एक बार, छाप दीजिए राइट ऑप्शन कमेंट सेशन में, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। दो आठ अठारह बत्तीस, देखते हैं इसका सबसे पहले राइट ऑप्शन कौन देता है। गुरुजी दो और आठ में वही क्रम चल रहा है। गुरुजी दो और आठ में कितने का डिफरेंट है? गुरुजी छह का डिफरेंट है। आठ और अठारह में गुरुजी दस का डिफरेंट है। ठीक है, तो गुरुजी अठारह और बत्तीस में कितने का डिफरेंट है? गुरुजी अठारह और बत्तीस में चौदह का डिफरेंट है। ठीक है, तो गुरुजी यहां पे आगे कौन सी संख्या आएगी? क्योंकि यहां पे छह बन रहा है, फिर दस का बन रहा है, फिर चौदह का बन रहा है, तो कोई संख्या क्रम चल रही है क्या? गुरुजी चल रही है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है। कैसे डिफिकल्ट है? क्योंकि यहां पे आगे, आगे और देखना है, क्योंकि यहां पे चार का अंतर है, यहां पे भी चार का अंतर है, तो यहां पे भी गुरुजी चार का अंतर होगा। तो चौदह में गुरुजी आपको वहां पे चार और ऐड करने होंगे, तब कितना आएगा गुरुजी? यहां पे अठारह आएगा, और अठारह में और बत्तीस को जोड़ने पे कि गुरुजी बत्तीस और अठारह को जोड़ लिया तो गुरुजी कितना बना? पचास बनता है। आपका राइट ऑप्शन होगा गुरुजी पचास, जो ऑप्शन में। जैसा कि आपको अगर ऐसा नहीं है तो ऐसा देख सकते हो कि दो और छह को जोड़ लिया आठ बना, आठ और दस को जोड़ लिया अठारह बना, अठारह और चौदह को जोड़ लिया बत्तीस बना, तो बत्तीस और अठारह को जोड़ने पे पचास बनता है। चार चार का आगे क्रम चल रहा है, तो आपका राइट ऑप्शन होगा गुरुजी द ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन होगा। जी हाँ, तो एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए बिना किसी देरी के, और अपनी ब्रह्मास्त्र सीरीज है उससे जुड़ते रहिए, और शाम को छह बजे अपनी साइंस की क्लास आती है उसे जुड़ना ना भूले। इसी के साथ आपसे इस क्लास के बीच से इजाजत चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।